साथियों नए कुरसी सुधारों को लेकर तीसरा बहुत बड़ा जूट चल रहा है फार्मिंग एग्रिमेंट को लेकर देश में फार्मिंग एग्रिमेंट का कोई नई चीज नहीं है क्या कोई नया कानून बना कर हम अचानक फार्मिंग एग्रिमेंट को लागू कर रहे हैं जी नहीं हमारे देश में बर्सों से फार्मिंग एग्रिमेंट की ववस्ता चल रही है एक दो नहीं, बलकि अनेग राज्यों में पहले से फार्मिंग अग्रिमेंट होते रहे हैं, अभी किसी ने मुझे एक अख़बार की रिपोर्ट बेजी, आठ मार्च 2019 की, उसमें पंजाब की कॉंग्रेस सरकार, किसानों और एक मल्टिनेशनल कंपनी के बीच, आठ सो करोर रुपिये के फार्मिंग अग्रिमेंट का जश्न मना रही हैं, इसका स्वागत कर रही हैं, पंजाब के मेरे किसान भाई बेहनों की खेती में, जादा से जादा निवेश हो, ये हमारी सरकार के लिए भी खुशी की बात है, साथियों, देश में फार्मिंग अग्रिमेंट से जुड़े, पहले जो भी तौर तरीके चल रहे थे, उसमें किसानों का बहुत जोखिम था, बहुत रिष्ट था, नए कानून में हमारी सरकार ने फार्मिंग अग्रिमेंट के दोरान किसान को सुरक्षा देने के लिए कानूनी प्रावधान किये, हमने तय किया है कि फार्मिंग अग्रिमेंट में सबसे बड़ा हीत अगर देखा जाएगा, तो वो इस किसान का देखा जाएगा, हमने कानूनन तै किया है कि किसान से एग्रिमेंट करने वाला अपनी जिम्मेदारी से भाग नहीं पाएगा जो किसान को उसने वादा किया होगा वो स्पोंसर करने वाले को वो भागिदार को उसे पूरा करना ही होगा अगर नए किसान कानून लागू होने के बाद कितने ही उदान सामने आ रहे हैं जहां किसानों ने अपने इलाके में SDM से सिकायत की और सिकायत के कुछी दिन के भीतर किसानों को अपना बकाया मिल गया साथियों, फार्मिंग एगरिमेंट में फसलों या उपज का समझोता होता है जमीन किसान के ही पांस रहती हैं एगरिमेंट और जमीन का कोई लेना देना नहीं है प्राक्रू के दिख आपदा आ जाएं तो भी एग्रिमेंट के अनुसार किसान को पूरे पैसे मिलते हैं नए कानूनों के अनुसार अगर अंचानक याने जो एग्रिमेंट तै हुआ है लेकिन जो स्पांसरर है जो भागिदार है जो पूझी लगा रहा है और अचानक मुनाफ़ा बढ़ गया और किसान के कॉंट्रेक में तो कम पैसा है लेकि मुनाफ़ा बढ़ गया तो इस कानून में ऐसा प्रावदान है कि जो बड़ा हुआ मुनाफ़ा है किसान को उसमें से भी कुछ हिस्सा देना पड़ेगा साथियों एग्रिमेंट करना है या नहीं करना है ये कोई कंपलसरी नहीं है ये किसान की मर्जी पर है वही किसान चाहेगा तो करेगा नहीं चाहेगा तो नहीं करेगा लेकिन कोई किसान के साथ बेहिमानी न कर दे किसान के भोलपन का फाइदा उठारन न ले इसके लिए कानून की व्यवस्ता की गई है नए कानून में जो सक्ती दिखाई गई है वो स्पॉंसर करने वाले के लिए हैं किसान के लिए नहीं है स्पॉंसर करने वाले को एग्रिमेंट खत्म करने का अधिकार नहीं है अगर वो एग्रिमेंट खत्म करेगा तो उसे भारी जुर्माना किसान को देना होगा लेकिन अब वही एग्रिमेंट किसान समाप्त करना चाहे तो किसी भी समय बिना जुर्माने के वो किसान अपना फैसला ले सकता है राज्य सरकारों को मेरा सुजाव है कि आसान भाषा में आसान तरीके से समझ माने वाली फार्मिंग एग्रिमेंट उसका एक खाका बना करके किसानों को देखे रखना चाहिए ताकि कोई किसान से चीटिंग न कर सकता है